Hello friends, welcome back to our YouTube channel Vidya Mahasagar. आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube Channel विद्या महासागर पे। आज हम फिर से अपनी State-wise Series को कंटिन्यू करते हुए ला गए हैं गोवा के बारे में बहुत सारी इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन जो आपके एग्जाम में, पेपर्स में हेल्प कर सकती हैं, ठीक है, आपकी जनरल नॉलेज बढ़ा सकती हैं। कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ें मैं हो सकता है कि मैं आपको ऐसी बताऊं जो आपने आज से पहले कुछ सुनी सुनी ही ना हो, ठीक है। तो बढ़ते हैं आज की वीडियो की तरफ। इससे पहले हम वीडियो की तरफ बढ़ें, अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। अगर वीडियो पसंद आती है तो लाइक ज़रूर करें। और आपने हमारे Telegram Channel को ज्वाइन नहीं किया तो आप Telegram Channel को ज्वाइन कर सकते हैं। वहाँ हम अपनी जो वीडियोज़ है उसके पीडीएफ और नोट्स डालते रहते हैं, तो हमारे Telegram Channel को ज्वाइन कर सकते हैं। और जो प्रीवियस प्लेलिस्ट है उसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैं डाल दूंगा ताकि आप प्रीवियस वीडियोज़ भी देखते रहें। ऐसे ही हमने आंध्र प्रदेश, अरुणाचल प्रदेश, बिहार, छत्तीसगढ़, इन सभी स्टेट्स के बारे में बता रखा है, तो आप जाके इन सभी स्टेट्स के बारे में जाके देख सकते हैं। तो बढ़ते हैं आज की वीडियो की तरफ। इंट्रोडक्शन ऑफ गोवा। गोवा का फॉर्म हुआ था, गोवा फॉर्म हुआ था 30 मई 1987 में, ठीक है। और ऑफिशियल लैंग्वेज है गोवा की कोंकण, कोंकणी भी कहते हैं, तो कोंकण जो ऑफिशियल लैंग्वेज है। गोवा की कैपिटल है पणजी, जिसको हम पंजिम भी कहते हैं लोकल लैंग्वेज में। वैसे पणजी इसकी जो है कैपिटल है गोवा की। और टोटल डिस्ट्रिक्ट्स हैं दो, दो ही डिस्ट्रिक्ट हैं गोवा में सिर्फ, ठीक है। और तो आप जानते ही होंगे गोवा क्या है, स्मॉलेस्ट स्टेट ऑफ इंडिया है, ठीक है, स्मॉलेस्ट स्टेट ऑफ इंडिया ये है, ये आप याद रख लेना। यहाँ पर देख सकते हैं आप, ये पूरा इंडिया का मैप है, हमारा प्यारा भारत है। इसके यहाँ पर यानी कि जो यहाँ पर वेस्ट है हमारा, यहाँ पर साउथ है, यानी कि साउथ वेस्ट एक स्टेट है। साउथ वेस्ट के बिल्कुल मिडिल में पड़ता है गोवा। गोवा यहाँ पर रेड कलर से मार्क किया गया है। और गोवा के में सिर्फ दो डिस्ट्रिक्ट है, साउथ गोवा और नॉर्थ गोवा। और साउथ गोवा नॉर्थ गोवा के अंदर बहुत सारे रीजन्स आते हैं जिन्हें आप यहाँ पर देख सकते हैं। तो अगर आपके पेपर में आते हैं कि ऐसा कौन सा स्टेट है जिसमें सबसे कम डिस्ट्रिक्ट हैं, तो वो है गोवा। गोवा सबसे स्मॉलेस्ट स्टेट होने के साथ साथ इसमें सबसे छोटे क्या है, सबसे कम डिस्ट्रिक्ट है, छोटे नहीं सबसे कम डिस्ट्रिक्ट है, यानी कि सिर्फ दो डिस्ट्रिक्ट हैं गोवा में। अब बात करते हैं गोवा लिबरेशन डे के बारे में। अब ये आप कहोगे गोवा लिबरेशन डे होता क्या है, बहुत सारे लोगों को इसके बारे में पता भी होगा और कुछ लोगों को इसके बारे में पता नहीं होगा। गोवा लिबरेशन डे ये है कि हर साल हम 19 दिसंबर को मनाते हैं गोवा लिबरेशन डे, ठीक है। 1961 यानी कि 19 दिसंबर 1961 से पहले तक गोवा इंडिया का पार्ट नहीं था, ऑफिशियली इंडिया का पार्ट नहीं था, ठीक है। वैसे इंडिया के कॉन्टिनेंट में तो था लेकिन इंडिया का पार्ट नहीं था, क्योंकि इस पर पोर्टुगीज क्या करते थे, रूल करते थे। जैसे यहाँ पर लिखा है पोर्टुगीज इसको रूल करते थे। फिर क्या करते हैं उसके बाद इंडिया का गवर्नमेंट ने डिसाइड किया कि हम इसको कब जाएंगे, इस जो पार्ट है ये हमारा इंडिया का पार्ट है, तो हम इसे दोबारा से रिकैप्चर करेंगे और जो पोर्टुगीज आदमी है उसको वापस से भगा देंगे, ठीक है। तो इंडिया ने क्या किया, यहाँ पर लॉन्च किया, मिशन लॉन्च किया, और जिसकी वजह से 19 दिसंबर 1961 को गोवा को इंडिया का पार्ट बना लिया गया, ठीक है। तो यूरोपियन यूनियन, यूनाइटेड नेशन बहुत जगह से हमारा क्या है था उसमें विरोध हुआ था कि इंडिया को ऐसा नहीं करना चाहिए, लेकिन रशिया ने अपनी पावर यूज करके और अपनी फ्रेंडशिप, जो रशिया और इंडिया फ्रेंडशिप थी बहुत स्ट्रांग थी तब, तो ठीक है अभी भी है, तो रशिया और इंडिया की फ्रेंडशिप को और मजबूत करते हुए इंडिया को वहां पर क्या किया, बचाव कर लिया था और अपना वीटो यूज किया था, ठीक है। तब तो गोवा लिबरेशन डे हर साल हम 19 दिसंबर को मनाते हैं 1961 के बाद, क्योंकि 1961 के बाद गोवा इंडिया का एक अभिन्न अंग बन चुका था।
बात करें एरिया पॉपुलेशन की तो एरिया है total area 3702 square kilometre और सबसे कम एरिया है इसका, क्योंकि जो गोवा है The Smallest State of INDIA, ठीक है, The Smallest State of INDIA है। एरिया वाइज रैंक 28 है, क्योंकि इंडिया में 28 स्टेट्स हैं, तो 28 स्टेट्स का सबसे छोटा जो स्टेट है वो है गोवा। टोटल पॉपुलेशन है यहाँ की fourteen lakh fifty eight thousand five forty five two thousand eleven के अकॉर्डिंग। और पॉपुलेशन वाइज रैंक 26 रैंक 26 रैंक पे यहाँ की पॉपुलेशन है। और जो पॉपुलेशन डेंसिटी है वो 394 पर किलोमीटर स्क्वायर, यानी कि हर किलोमीटर स्क्वायर में 394 लोग रहते हैं। बात करें चीफ मिनिस्टर्स की, जो फर्स्ट, फर्स्ट चीफ मिनिस्टर थे गोवा के वो थे दयानंद बंदोदकर, ठीक है, सॉरी मैं अगर नाम गलत प्रोनाउंस कर रहा हूँ तो दयानंद बंदोदकर जो थे पहले चीफ मिनिस्टर थे गोवा के, उनके आप फोटो यहाँ पर देख सकते हैं। और जो present chief minister of Goa है वो है प्रमोद सावंत, जिनकी फोटो यहाँ पर देख सकते हैं। चीफ मिनिस्टर जिन्हें हम हिंदी में मुख्यमंत्री कहते हैं उनकी बात हमने कर ली। अब गवर्नर यानी कि राज्यपाल जिनकी हम अब बात करेंगे तो फर्स्ट जो गवर्नर जो थे गोवा के वो थे गोपाल सिंह जी, और जो प्रेजेंट गवर्नर ऑफ गोवा है वो हैं पी एस श्रीधरन पिल्लई जी, ठीक है, तो आप इन्हें यहाँ पर देख सकते हैं। बात करें लैंग्वेज डाइवर्सिटी यानी कि कितनी ज़्यादा लैंग्वेज यहाँ पर बोली जाती है और साथ ही साथ रीजन के बारे में, तो पहले लैंग्वेज की बात कर लेते हैं। यहाँ कोंकणी बोली जाती है 66.09%, ये भी क्या है 2011 के अकॉर्डिंग है। तो 2011 के अनुसार 66% लोग कोंकणी बोलते हैं। मराठी 10.88%, हिंदी 7.64%, कन्नड़ 5.65%, उर्दू 2.82% और अदर लैंग्वेजेस जो हैं six point two, six point nine two percent लोग यहाँ पर बोलते हैं। तो यहाँ की इस स्टेट का ऑफिशियल लैंग्वेज जो है वो कोंकणी है और जो ज़्यादातर लोग हैं गोवा के वो कोंकणी ही बोलते हैं। और रिलीजन यानी कि कौन से धर्म को कौन कितना फॉलो करता है, तो 66% जो लोग हैं वो हिंदुइज्म को फॉलो करते हैं, 25% लोग क्रिश्चियनिटी को, 8% लोग इस्लाम को, सिखिज्म को 0.10% लोग फॉलो करते हैं। और अदर रिलीजन यानी कि ऐसा रिलीजन जो कोई भी रिलीजस को फॉलो नहीं करते, कोई भी रिलीजन फॉलो को नहीं करते हैं, ठीक है, तो वो लोग हैं 0.39%, यानी कि जो मेजर, मेजर रिलीजन है वो यहाँ का हिंदुइज्म है, ये कह सकते हैं, क्योंकि 66% लोग यहाँ हिंदुइज्म को फॉलो करते हैं। गोवा की लिटरेसी है 88.70%, यानी कि ओवरऑल भारत में थर्ड हाईएस्ट, यानी कि थर्ड हाईएस्ट लिटरेसी है गोवा की। अब बात करते हैं सेक्स रेशियो की। सेक्स रेशियो आप जानते हैं कि पर थाउजेंड मेल्स में कितनी फीमेल्स हैं उसे हम सेक्स रेशियो कहते हैं। तो 973 फीमेल्स हैं पर थाउजेंड मेल्स में गोवा में, ठीक है, तो आप इसे याद कर सकते हैं। अब बात करें गोवा लेजिस्लेटिव असेंबली की, टोटल सीट्स हैं 40, ठीक है, जिसमें मेजोरिटी जो सीट्स हैं वो अभी बीजेपी के पास है 20 सीट्स, और जो बीजेपी है उन्होंने क्या बनाया है, अपना सरकार बना रखी है। यहाँ 40 सीट्स है, 40 में से 20 सीट बीजेपी के पास है। अपोजिशन के पास 3 सीट है, जिसमें से यहाँ पर आप देख सकते हैं, और अभी 15 सीट वैकेंट है। आप सोच सकते हैं कि 40 में से 15 सीट वैकेंट हैं और उसमें से 40 सीट, 40 में से 20 सीट बीजेपी के पास है, ठीक है, यानी कि सिर्फ अभी ऑक्यूपाइड जो सीट है वो 5 ही ऑक्यूपाइड सीट है अपोजिशन पार्टीज के द्वारा, बीजेपी के द्वारा 20 और 15 वैकेंट सीट्स हैं। यहाँ के जो स्पीकर हैं वो है राजेश पटनायकर, जिन्हें 3 जून 2019 को अपॉइंट किया गया था। डेप्यूटी स्पीकर हैं इसीदोर फर्नांडिस और 25 जुलाई 2019 को इनको भी अपॉइंट किया जाता है। Leader of the house chief minister होते हैं प्रमोद सावंत जी, जो बीजेपी के हैं, और लीडर ऑफ द अपोजिशन है वो है दिगंबर कामत, जो आईएनसी यानी कि इंडियन नेशनल कांग्रेस के हैं, ठीक है। यहाँ टोटल दो लोकसभा सीटें हैं। जो प्रेजेंट दो लोकसभा सीट के जो मेंबर हैं वो है नाइक श्री प्रसाद येसो, ठीक है, जो नाइक और सरदिन्हा जो कंस्टिट्यूएंसी होंगे ये वहाँ से हो सकते हैं, ठीक है। नॉर्थ गोवा और साउथ गोवा कंस्टिट्यूएंसी से दोनों में से एक एक सीट है, भारतीय जनता पार्टी नॉर्थ गोवा में से और इंडियन कांग्रेस की पार्टी है साउथ गोवा से, ठीक है। तो इन दो कॉन्स्टिट्यूशन से बीजेपी और आईएनसी यानी कि इंडियन नेशनल कांग्रेस के मेंबर्स हैं। और टोटल राज्यसभा सीट्स हैं गोवा में सिर्फ वन, ठीक है, दो लोकसभा सीट्स हैं और राज्यसभा सीट्स हैं सिर्फ वन, ठीक है। और आप देख सकते हैं कि 1987 से कौन-कौन से जो राज्यसभा मेंबर्स हैं वो यहाँ पर हैं। अभी जो प्रेजेंट में राज्यसभा मेंबर हैं वो हैं विनय तेंदुलकर जी, जो 2017 से अपॉइंट किए गए हैं और 2023 तक ये अपॉइंटेड रहेंगे, ठीक है। इन ये क्या करते हैं, ये छः साल बाद बदलते रहते हैं, तो हर छः साल इनका टर्म है तो छः साल बाद ये बदले जाएंगे अगर ये अपने क्षेत्र से हारते हैं तो, ठीक है। तो बीजेपी के कैंडिडेट हैं। गोवा हाई कोर्ट, अब साफ सी बात है कि हर स्टेट का अपना अपना हाई कोर्ट होता है, लेकिन गोवा का हाई कोर्ट नहीं है। मैंने आपको पिछली वीडियो में बताया था कि को बहुत सारे ऐसे भी कुछ कुछ ऐसे स्टेट हैं जो, जो क्या कहते हैं आपस में मिलके उनका एक हाई कोर्ट है। तो वैसे ही गोवा और महाराष्ट्र का मिलके एक हाई कोर्ट है, जिसे हम बॉम्बे हाई कोर्ट भी कहते हैं। यहाँ जो टोटल नंबर ऑफ जजेस की जो सीटें हैं वो ट्वेंटी फोर हैं, जिसमें से सेवेंटी वन परमानेंट जजेस होते हैं और ट्वेंटी थ्री एडिशनल जजेस होते हैं। और जो मैंडेटरी रिटायरमेंट एज है वो है सिक्सटी टू। और जो सुप्रीम कोर्ट ऑफ इंडिया को अपील कर सकते हैं कुछ ऐसे केसेस जो ज़्यादा सेंसिटिव हो जाते हैं या फिर जिसके डिसीजन निकल नहीं रहे होते हैं, तो ये सुप्रीम कोर्ट ऑफ इंडिया को अपील कर देते हैं ये उन केसेस को, ठीक है। उसके बाद करते हैं हम एम्बलम ऑफ गोवा के बारे में। एम्बलम ऑफ गोवा जिसे हम वृक्ष दीप भी कहते हैं, अ टाइप ऑफ दिया लैंप, ये एक टाइप का दिया लैंप है, ठीक है। संस्कृत मोटो से भी इसको आप डिनोट कर सकते हैं, ठीक है। दिया लैंप है जो एक वृक्ष दीप है, आप यहाँ पर इसको देख सकते हैं। और गोवा का स्टेट एनिमल है गौर, जिसे आप यहाँ पर देख सकते हैं। गौर जिसे हम अदर लैंग्वेज में इंडियन बाइसन भी कहते हैं, और आईयूसीएन की रेड लिस्ट में इसको 1986 में शामिल कर लिया गया था, ठीक है, क्योंकि इनकी जो 70% पॉपुलेशन है वो लास्ट थ्री जनरेशन में वो कम, बहुत कम हो गई है, इसलिए उनको आईयूसीएन की रेड लिस्ट में डाल दिया गया है। अब बात करते हैं स्टेट बर्ड के बारे में। तो जो गोवा की स्टेट बर्ड है वो है येलो थ्रोटेड बुलबुल। येलो थ्रोटेड बुलबुल जो है वो स्टेट बर्ड है गोवा की, जिसे आप यहाँ पर देख सकते हैं, जिसका अदर नाम है फ्लेम थ्रोटेड बुलबुल, ठीक है। ये बुलबुल की एक फैमिली से ही आता है येलो थ्रोटेड बुलबुल। और गोवा एक कोस्ट लाइन स्टेट है, तो यहाँ की एक स्टेट फिश भी है जिसे ग्रे मुलेट भी कहते हैं। ग्रे मुलेट जो है फ्लैट हेड ग्रे मुलेट है, जो आप यहाँ पर देख सकते हैं। ये ट्वेल्व टू थर्टी इंच हो सकते हैं हाइट में, और thirty two seventy five centimetre वो वही हो गया, सेम चीज़ है, ट्वेल्व टू थर्टी इंच, ठीक है।
और गोवा का स्टेट ट्री है टेर्मिनेलिया एलिप्टिका, जिसे हम साज साज भी कहते हैं। अलग अलग स्टेट में अलग अलग लैंग्वेज में अलग अलग नामों के द्वारा इसे बुलाया जाता है। तो ये पेड़ इस तरीके का दिखता है। तो जो स्टेट ट्री है गोवा का, उसे साइंटिफिक नेम है उसका टर्मिनेलिया एलिप्टिका। और गोवा का स्टेट फ्रूट है कैश्यू, जिसे आप यहाँ पर देख सकते हैं। The cashew tree is a tropical evergreen tree that produces the cashew seed and the cashew apple accessory fruit. ठीक है, तो जो एसेसरी फ्रूट है कैश्यू, वो क्या है, स्टेट फ्रूट है गोवा का। बात करें गोवा के स्टेट फ्लावर के बारे में, तो गोवा का स्टेट फ्लावर जैस्मीन, जिसे आप यहाँ पर देख सकते हैं, जैस्मीन को जैस्मिनम भी कहते हैं। और हर स्टेट का जैसे जैसे अपना एक लोक नृत्य होता है, एक स्टेट डांस होता है, वैसे ही गोवा का भी अपना एक स्टेट डांस है जिसे हम ढालो कहते हैं। और यहाँ पर ये महिलाएँ उस डांस को परफॉर्म कर रही हैं। अब आता है नेशनल पार्क। नेशनल पार्क एक ऐसा एरिया है जहाँ पर बहुत सारे फ्लोरा फोना यानी कि प्लांट स्पीसीज के साथ साथ एनिमल स्पीसीज को भी क्या जाता है, प्रोटेक्ट किया जाता है। तो गोवा में सिर्फ एक नेशनल पार्क है जिसे भगवान महावीर मोलेम नेशनल पार्क भी कहते हैं। 1992 में इसकी स्टैब्लिशमेंट हुई थी। 107 किलोमीटर स्क्वायर इसका क्या है, एरिया है। अब बात आती है वाइल्ड लाइफ सेंचुरी के बारे में। वाइल्ड लाइफ सेंचुरी जो है वो नेशनल पार्क की ही तरह होता है, लेकिन जितनी बंदिशें या फिर जितनी रेगुलेशंस और सिक्योरिटी यहाँ पर लगाई गई होती है नेशनल पार्क में, उतनी रेगुलेशंस वाइल्ड लाइफ सेंचुरी में नहीं होती हैं। तो आप देख सकते हैं गोवा में सिक्स वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है, जहाँ पर आप देख सकते हैं डिफरेंट जो वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है वो कब इस्टेब्लिश हुई थी, यानी कि ईयर ऑफ नोटिफिकेशन, यानी कि कब इनको बनाया गया था, और उनका जो टोटल एरिया है वो भी यहाँ पर दिया गया है, आप इन्हें देख सकते हैं। अब बात करते हैं नेबरिंग स्टेट्स के बारे में। तो जो गोवा है आप यहाँ पर देख सकते हैं, बिल्कुल जो छोटा सा जो है यहाँ पर, बिल्कुल सॉरी यहाँ पर नहीं, बिल्कुल छोटा सा जो यहाँ पर है वो है हमारा गोवा। ठीक है, ये गोवा। और गोवा के सिर्फ दो क्या है, पड़ोसी राज्य हैं, यानी कि नेबरिंग स्टेट्स हैं। ऊपर साइड यानी कि इसके नॉर्थर्न साइड है महाराष्ट्र और इसके साउथर्न साइड है कर्नाटका। ठीक है, तो यहाँ पर देख सकते हैं ऊपर साइड महाराष्ट्र और पूरा इसका ईस्टर्न से लेके पूरा वेस्टर्न साइड पूरा कवर है, ईस्टर्न से लेके पूरा साउथर्न साइड कवर है कर्नाटका के द्वारा। अब टूरिस्ट प्लेसेस के बारे में बात करें गोवा में, तो Mangeshi temple, Saint Alex church, Baga beach, Chapora beach और बहुत सारे यहाँ इंपॉर्टेंट, बहुत सारे फेमस बीचेस भी हैं और बहुत सारे हिस्टोरिकल प्लेसेस भी हैं जिन्हें आप वहाँ जाके विजिट कर सकते हैं। जिनमें से कुछ general doctor Miguel Caetano Dias की ये statue, statue of Eva Ferreira. ठीक है, और यहाँ पर आप देख सकते हैं कुछ फेमस डिशेज हैं गोवा की जो गोवा में रेगुलरली बहुत ही ज़्यादा फेमस हैं।
कुछ और फेमस डिशेज हैं जिन्हें आप यहाँ पर देख सकते हैं, सोरग, समोराइची कोड़ी, क्रैब साउटी और बहुत सारे यहाँ पर पटोइला, पटोलिया जो भी है, ये बहुत सारे डिशेज हैं जिनके नाम यहाँ पर दिए गए हैं, तो आप इन्हें देख सकते हैं। तो मैं उम्मीद करता हूँ कि आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। मैंने बहुत सारी इन्फॉर्मेशन यहाँ पर कवर करने की कोशिश करी है फेमस फूड के साथ साथ state tree, state animal, state bird, state fish, state बहुत सारी चीज़ें स्टेट के बारे में जो जो है, छोटा सबसे छोटा स्टेट है और जितना चीज़ हो सकती है मैंने कवर किया है। कितनी लोकसभा सीट्स हैं, राज्यसभा सीट्स हैं, चीफ मिनिस्टर कौन है, प्रेजेंट फर्स्ट गवर्नर कौन है, सभी चीज़ों के बारे में बात करी है। तो उम्मीद करता हूँ कि आपको ये वीडियो पसंद आई होगी और आपको कुछ नया जानने को मिला होगा। अगर आपको कुछ नया जानने को मिला है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें ऐसे ही इंपॉर्टेंट वीडियोस के लिए, ऐसे ही नॉलेजेबल वीडियोस के लिए जिनसे आप बहुत कुछ जान सकते हैं इंडियन स्टेट्स के बारे में। और चैनल को SBIRE जरूर कर लें ऐसे ही इंपॉर्टेंट वीडियोस के लिए, ठीक है। और क्या करें, आप हमारी जो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्लेलिस्ट का लिंक है उसको भी जाके देख सकते हैं, ताकि जो और स्टेट्स हैं हमने उनको कवर किया है तो आप उन्हें भी देख सकते हैं, उनके बारे में भी आप नया कुछ जान सकते हैं, ठीक है। जब तक के लिए कोरोना चले नहीं जाता तब तक के लिए दो गज की दूरी, मास्क जरूरी, अपना ध्यान रखिए, अपने घर वालों का ध्यान रखिए, आसपास साफ सफाई बनाए रखिए। आपसे मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए thanks for watching, take care, जय हिंद, जय भारत।